हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ अगरे लिए मुम्किन नहीं है कि मैं इस अलावता कमिटी के साथ आगे चल सकूँ आपको बाएकुतियार सर्वराँ चाहिए या बेएकुतियार फारुक सब्स्टार भाई की खाहिश ये थी कामरान तिस्टोरी भाई को सैनिट का उमीदवार मनाए कामरान तिस्टोरी भाई अब राप्ता कमिटी के मेंबर नहीं है सैनिट के टिकेट्स का फटड़ा, MQM तक्सीम दर तक्सीम, रूठे फारुक सब्स्टार नमाने, राबिता कमिटी मान गई इजलास मशिरकर के लिए पी आई बी कॉलोनी चले गए, फारुक सब्स्टार को आज भी अपना सरबराह मानते हैं, वसीम अफ़र की मीडिया गुप्तगू कामरां टिसोरी मुतहदा में ग्रूपिंग की वज़ा, सोने के ताजिर, MPA का एलेक्शन हारे, लेकिन पार्टी में नाम बनाने में कामियाब रहे, सैनेट टिकेट के मामले पर 6 माह के लिए रुपनियत मॉत्तल, मौका घनीमत जानकर सिराज जुरानी ने चोट कर दी तेजोडियां उनके बाद बहुत हैं, तो इसलिए तो इसको टिसोरी कहते हैं आल पाकिस्तान महाजेर स्टूडेंट और्गनाइज़ेशन से MQM के सफर का आगाज, तूड तूड के बाद, मुत्तहिदा के पारुख सब्तार P.I.B. और आमिर खान बहादराबाद गुरूप बन गए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा जो लोग अभी भी, कश्मकश में हैं, जो हमसे भी राद्ते में हैं और MQM में हैं, जो कश्मकश का शिकार हैं, मुँन से कहूँगा खतम करें, आईए P.I.S.P. आपकी जगाए आपका घर है मुतहदा में ग्रूप लेंग पर P.I.S.P. एक्टिव, रजाहरून ने MQM राहनमों और कारकुनों को शम्मूलियत की आउफ़र दे दी, खत्म हो गई MQM की कहानी, पारुक सतार अब बार में खिलाडी 10 M.P.A. निकलने के बाद, सैनेट इलेक्शन में MQM मुश्किल का शिकार खवातीन और टेक्नोकरेट की दो निशिस्तें कम हो सकती हैं, एक जनरल सीट भी हाथ से निकलने का ख़च्चा M.P.A. की धड़े बंदी में किसी की सपोर्ट का इल्म नहीं, जिनका आपस में तफाक नहीं, अवाम के मसायल क्या हल करेंगे मुराद अली साकतन 24 रोज बाद मरदान की असमा के कातल की शनाख, 145 नमूनों में से दरिंदे का डी आने मैच कर गया रिपोर्ट मिलते ही खेबर पक्तुनखा का एक्शन, नन्नी परी के दो रिश्चेदार और एक मुच्तबा सफ किरसार तहरी के अन्साफ पौरान असनावला की प्रेस कांफरेंस पर एतराज असमा केस में अगर कोई मुल्जम पक्ड़ा जाएगा तो खेबर पक्तुनखा पुलिस बताएगी वजिर कानून पंजाब सियास्त ना चमकाएं, ववाज चौधरी की गरज परस आसमा काति केस मुल्जम भतीजे को बैरूने मुल्ज से वापस लाएगे सुप्रीम कोड का तहरी के अन्साफ मरदान के जिले सदर आफ़ताब आलम को हुक्म तहकीकात पर असर अन्दाज होने की कोशिश की तो छोड़ेंगे नहीं तीजस्टिस की बॉनिए महसुम जैनफ के कातिल पर कानून का सिकंजा मजीद सख इमरान मजीद साथ बच्चियों से जादती और कतल केस में भी नामजद इंसदाद देश्टगर्दी अदालत ने तीन उज़ाज जिस्मानी रेमांट पर पुलिस के हवाले कर दिया वक्त थाबित करेगा इंतकामी कारवाईया हुई नून लीग नहीं मुलकी तरकी के खिलाफ साज़िश हो रही है मेंडेट शीनने का सिलसला अब बंद होना चाहिए तमाम मुकादमात का डटकर मकाबला करेंगे नवाज शरीफ की ललकार शरीफ फंदान के खिलाफ नवाज शरीफ मरियम और कैप्टन रिटाइट सब्टर एकसाब अदालत में पेश वकील की अदम मौजूद की पर समात मुलतवी कल फिर तलबी इलेक्शन एक्ट के खिलाफ दर्खासों की सुप्रीम कोर्ट में समात नवाज शरीफ का अदालती कारवाई में हिस्तान ना लेने का फैसला दर्खास गुजार या मुकदमे में फरीक नहीं साबिक वजिर आजम का मौफ़ज नवाज शरीफ के लंदन में एवन फील्ड अपार्टमेंट्स जाइज सर्माए से नहीं बनाए गए ट्रांस्पिरेंसी इंटरनाशनल ने साबिक वजिर आजम समयत पांच अफ़ाद की मश्कूक जायदादों की फैरिस जारी कर दी बर्तानमी एदारों से पौरी तहकीकात का मुतालिबा मिया साब एक दोर वो था जब काबे में बुत बरे हुए थे आज अदालत जो सबसे बड़ी हुची अदारा है वहाँ भी पीसी ओ के बुत बरे हुए है तोहीन अदालत केस खलाल चौदरी को वकील करने के लिए एक हफ़ते की महलत शो काउस नोटिस भी जारी क्यों ना तीन माह या तीन साल का वख दे दें सुप्रीम कोट के रिमाग दाने आल अजीज तोहीन अदालत केस शिर जिस्टिस ने जिस्टिस अजमत सईथ की सरबराही में तीन उखनी बेंच तश्कील दे दिया लीगी राहनमा को शो काउस नोटिस जारी आफिज जर्दारी करप और मुनाफ़ा खोर करार साबिक सदर और अयान अली में एक चीज मुश्तरक ब्रीज केस रखते हैं आफिज पिर अली का संद्द आप दौा करें कि हम हुकुमत बनाएं बाकि कोशिश करें हमसे मिलने की अतनी बड़ी पापुलर्टी मिलती है गालम गलोट पालिटिक्स है ये खतरनाक है मुश्तर दौा करें पिज़ पार्टी की हकुमत बन जाए पीटिय आए को साथ मिलाने की कोशिश करेंगे कुछी चाने एरादा बता दिया एदारों को अपने दाराकार में रहने का भी मश्वरा कहा जाता है हुकुमती मौामलात में मदाखलत होती है खराबी की निशान दहीर जरूर करेंगे इन्सानी स्मंगलिंग अस्पुद लोटिस केस की समात के दौरान चीज जस्टिस के रिमार्ट विजारत दाखला से सिफारिशात तलब पार्टा के सैनेट इंतखाबात की रह में रकावट खत्म इलेक्शन एक्ट 2017 को कबाली इलाकाजात में नाफिस करने के हुकम नाम में पर दस्तख़ रेंजर्स के खुस्सी इखत्याराफ में नवे रोज की तौसी महेकमाई दाखला सिंद्ध ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया फिराची में चीनी शहरी का कतल असलिहा माजी में किसी वारदात में इस्तेमान नहीं हुआ CTD की अब्टदाई तख्कीकाती रेकोर्ट तैयार 6 एनी शाहिदीन के बयानात कलम बंग शहरे काईद में बेयमनी भेलाने की साज़श बेनकाब इंचलिजन्स मालूमात पर रेंजर्स का न्यू कराकी में चापा दुकान में चपाया गया असलिहा बरामद शहराची पुलिश के एक्शन पाकिस्टान बाजार से कतल और भटाखोरी की कई वारदातों में मलविस दो टागेट किलर्स के रपतार मुल्जिमों की निशान दही पर खाली फ्लॉट से असलिहा बरामद सेनेट की कमेटी बराय दाखला का इजलाच वरासत में हिस्टा देने के मौमले पर खाजसराओं के नुमाइंदों को चलब करने का फैसला पाल दीप में सियासी भोचाल सदर अब्दुल्ला यामीन ने 15 रोज के लिए एमर्जंसी लगा दी पीज़स्टे सुप्रीम कोट और एक जज़ गिरफतार ओपोजिशन रहनुमा भी घर लिया गया पेंटरवान की डिफेंस लाजिस्टिक एजनसी के पास करोरो डॉलर्स का हिसाफ किताब नहीं आडिट रिपोर्ट में इनकिशाफ राकन मुवयना तोर पर फाजी प्राजेक्स की तामीर और कंप्यूटर सिस्टम पर खर्च की गई बर्तानियों में हर सरफ बर्थ ही बर्थ कई परवाजे मन्सूख अमरीकी रियास्त नुजूरी में हाईवे पर सौसे जाइज गाड़ियां टकरा गई एक खातून हलाक बबुजभी में शदीद धुन के बाइस खौफनाक हादसा चवालीस गाड़ियां टकरा गई हादसे में बाईस अफराद जख्मी दबंग खान के ट्वीट से शायखीन दंबखुद अब ये फिल्म का नाम है या वाकिद दिल की रानी मिल गई मद्दा अकुत जानने के लिए पेताब जगरा एक नशिस्त का M.K.M. पाकिस्तान की जान को आ गया पार्टी अमलन दो हिस्सों में बढ़ चुकी है फारुक सतार और आमिर खान ग्रूप आमने सामने हैं यहां फारुक सतार अकेले पड़ गए हैं और तमाम बड़े नाम आमिर खान के हो गए हैं फारुक सतार ने कारकुनों को P.I.B. कॉलनी बुला लिया जबके आमिर खान ग्रूप की भी पी आमद हुई है तो मनाने का सलसला जारी है एक बार फारुक सतार जो के P.I.B. कॉलनी में मौजूद है उन्हें मनाने के लिए यहां पर राफ्ता केमिर्टी के अरकान पहुँचे हैं जिनमें आमिर खान खुद भी शामिल है आमिर खान वही आमिर खान जिन पर ये कहा जा रहा था कि वो ग्रूपिंग कर रहे हैं वो एक दूसरा ग्रूप बना रहे हैं मतहदा पाकिस्तान में जिसकी सरवाही वो करना चाते हैं और वो तोड़ना चाते हैं मतहदा पाकिस्तान को और आमिर खान अब खुद पहुँच गए है फिर इलाही बख्ष कॉलिनी बात करते हैं दुनिया निश्ट के नुमाइंडे बावर सलीम हमारे साथ मौजूद है बावर कराची की पॉलिक्स में सब कुछै लाइच्ञ, कैमरा, एक्शन, सस्पेंस, थ्रिलर, इवन ट्रेजिडी भी है, कामिडी भी है, सब कुछ मिल जाताए बावर कराची की पॉलिक्स में राफ्टर कमिटी के आराकीन जो है इनमें वसीम अख्थर इसके साथ नस्रीन जलील, रूफ सिद्धीकी और दीगर जो बड़े नाम है वो इसके फारुफ सत्रार के घर पे मौजू रहे हैं राफ्टर कमिटी इसके मौजू रहे हैं किसी तरीके से मनाया जाए और अम्किम जो के जड़े बंदी का शिकार नजर आती है जो एक खलपशार है इस पूरी पार्टी के अंदर उसको दूर किया जा सके एक जाने पी आई बी का जो किमसी पार्क है वहां पर कारकुनान मनतजिर हैं किसी भी मतवक्ते फैसले को सुनने के लिए दूसरी जाने पर फारुक सतार को मनाने के लिए आमिर खान खुद भी यहां पहुँच गए हैं जो के इस वक्त बड़े मुखालिफ समझे जा रही थे अब तक इस तूरी सुदत एहाल के अंद तो काफला जो बहादराबाद से निकला था वो अब पीर इलाही बख्ष कालोनी पहुँच किया है फारुक सतार को मनाने की कोशिश की जा रही है और जब रवाना हो रहे थे तो उस पर वसी मगतर मेर कराची उनका कहाना था कि सब की पूरी कोशिश है कि मामला तैप आ जा उनका ये भी कहना था कि वो पार्टी में मज़ीद अक्सीम नहीं चाहते हैं वो फारुक सतार को सरबरा मानते हैं हम सब की पूरी कोशिश है कि मामला तैप आ जाएं और उम्मीद करते हैं कि इंशालला जितने एफर्ट्स किये जा रहे हैं मामला तैप आ जाएंगे हम नहीं चाहते कि डिवाइड हो हम आज भी फारुक सतार भाई को सरबरा मानते हैं और चाहते हैं कि वो ही लीड करें राप्ता कमेटी मक्यम पाकिस्तान का एक मजबूत फोरम है आएंदा आने वाले वक्त में राप्ता कमेटी ही पालिसी बनाए हमारी जमात की और इसी मामले पर ताज़ा खबर ये कि फारुक सतार ने राप्ता कमेटी का हंगामी इजलास बुला लिया है मौतल राप्ता कमेटी के अरकान भी इस इजलास में शरीक होंगे ये कहना है फारुक सतार का फैसले से मीडिया को आगाह किया जाएगा जी हाँ डाप्ता कमेटी का हंगामी इजलास बुलाया है और इसी इजलास में शिरकत के लिए जिन अरकान को मौतल कर दिया गिया था रात गए उन्हें भी बुलाया गिया है यानी बारा गंटे की मौतली थी लेकिन फारुक सतार ने कहा था कि इस दौरान ये अरकान वापस आ गए इन्होंने माफी मांग ली तो फिर मामला रफदफ़ा हो जाएगा क्योंके जो इजलास बुलाया गिया था राप्ता कमिटी का वो गहराईनी गहर कानूनी था क्या कहा आईए सुनते हैं कारकुनों से बात करूँगा फैसला करूँगा और उन्हें इत्माद में लूँगा और उनके सला मश्वरे से फैसला करूँगा उन्होंने खामी भरी अंदिया दिया कि वो आना चाहते हैं वो आ रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि बाहदराबाद हो या पी आई भी कॉलोनी यहां भी हमारा मरकस रहा है और वो आ जाए हम इजलास कर लें फिर जो फैसला होता है इंशालला आपको बताएंगे खबर की दुनिया में वक्त हुआ है एक ब्रेक का हमारे साथ रही है उल्मारा आपको बताएंगे